नमस्कार दोस्तों, Target High सभी के एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों एक बार फिर से NHM के तहत भर्ती विज्ञापन आ चुका है। पोस्ट की बात करें दोस्तों तो पैरामेडिकल स्टाफ, साथ में नर्सिंग स्टाफ एवं अन्य कई पोस्ट इसमें शामिल है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। आप दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल भी में जुड़ सकते हैं, वहां से आपको नोटिफिकेशन का PDF मिल जाएगा। दोस्तों हमारे द्वारा जितने भी भर्ती विज्ञापन की जानकारी दी जाती है वो सारे नोटिफिकेशन आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। और टेलीग्राम चैनल का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन हो पाएंगे और इजी तरीके से दोस्तों ये नोटिफिकेशन का PDF download कर पाएंगे। और दोस्तों अगर आपको lab technician या staff nurse के लिए प्रीवियस क्वेश्चन पेपर चाहिए तो आप हमसे व्हाट्सएप पे संपर्क करें। lab technician के लिए टोटल आपको 30 प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिलेगा, उसके लिए मात्र दोस्तों आपको 150 रुपये पे करना होगा। और staff nurse के लिए टोटल आपको 11 प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिलेगा, उसके लिए आपको 100 रुपये पे करना होगा। ये क्वेश्चन पेपर दोस्तों LT का जो रहेगा उसमें सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट के पेपर शामिल है। अगर आपको चाहिए तो आप संपर्क करें हमारे व्हाट्सएप नंबर पे। हमारा व्हाट्सएप नंबर 8821962779, इस नंबर पे दोस्तों आप संपर्क कर सकते हैं, आपको ये प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। ये नंबर दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। ये भर्ती विज्ञापन दोस्तों राष्ट्रीय आरोग्य अभियान कुटुंब कल्याण सोसाइटी चंद्रपुर महाराष्ट्र से जारी किया गया है NHM के तहत। बात करें पोस्ट की तो देख सकते हैं MBBS के लिए रहने वाला है। मेडिकल ऑफिसर के लिए टोटल 24 पोस्ट है और जो कैंडिडेट इसमें MBBS के डिग्री कंप्लीट किए होंगे वो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। 60,000 रुपये आपको इसमें सैलरी दी जाएगी। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों वो मेडिकल ऑफिसर के लिए रहने वाला है। आयुष वाले कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे, BUMS वाले, और आपके पास अगर MD है सेम फील्ड में तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। 30,000 रुपये आपको सैलरी दी जाएगी। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें दोस्तों आइडियोलॉजिस्ट या स्पीच थेरेपिस्ट के लिए तो दो टोटल इसमें पोस्ट शामिल है, ST और ओपन कैंडिडेट के लिए। आपके पास बैचलर इन आइडियोलॉजी में होना चाहिए एंड स्पीच लैंग्वेज में। और दोस्तों इसमें सैलरी आपको 25,000 रुपये पर मंथ दी जाएगी। साइकेट्रिक नर्स की बात करें तो एक ही पोस्ट शामिल है। आपके पास क्वालिफिकेशन में DPN या MSc mental nursing में आपके पास ये डिग्री होना चाहिए, या फिर दोस्तों आपके पास BSc nursing है सेम फील्ड में और 3 ईयर का एक्सपीरियंस है मेंटल हेल्थ में तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और आपके पास आपको इसमें 25,000 रुपये सैलरी दी जाएगी पर मंथ। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें दोस्तों फिजियोथेरेपिस्ट के लिए तो एक ही पोस्ट इसमें शामिल है और ST वाले कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपके पास बैचलर डिग्री होना चाहिए फिजियोथेरेपी में सैलरी दोस्तों इसमें 20,000 रुपये पर मंथ दी जाएगी। नेक्स्ट पोस्ट की बात कर लेते हैं दोस्तों, dialysis technician के लिए एक पोस्ट शामिल है इसमें। और इसमें बात करें क्वालिफिकेशन का तो 12th पास होना चाहिए साइंस सब्जेक्ट के साथ। साथ में दोस्तों आपके पास डिप्लोमा या सर्टिफिकेट होना चाहिए सेम फील्ड में, डायलिसिस टेक्नोलॉजी में दोस्तों अगर आपके पास डिप्लोमा या सर्टिफिकेट है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। 17,000 रुपये दोस्तों आपकी इसमें सैलरी रहने वाली है। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों वो पैरामेडिकल वर्कर के लिए रहने वाला है। नंबर ऑफ पोस्ट एक शामिल है और क्वालिफिकेशन में आपके पास 12th पास या फिर पैरामेडिकल में आपके पास सर्टिफिकेट सेम फील्ड में होना चाहिए। 17,000 रुपये आपके इसमें सैलरी दी जाएगी। अगला जो पोस्ट है दोस्तों वो प्रोग्राम असिस्टेंट के लिए रहने वाला है और एक पोस्ट इसमें शामिल कर लिया गया है। आपके पास ग्रेजुएशन डिग्री कंप्लीट होना चाहिए और 18,000 रुपये आपको इसमें सैलरी दी जाएगी। नेक्स्ट पोस्ट देख लेते हैं दोस्तों, तो lab technician के लिए रहने वाला है। 9 नंबर में देख सकते हैं आप। नंबर ऑफ पोस्ट इसमें 4 शामिल है और क्वालिफिकेशन में दोस्तों आपके पास बीएससी होना चाहिए या फिर आपके पास डीएमएलटी है। डीएमएलटी या बीएमएलटी का दोस्तों आपके पास lab technician में डिग्री डिप्लोमा है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपको इसमें सैलरी 17,000 रुपये पर मंथ दी जाएगी। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों वो staff nurse के लिए रहने वाला है। नंबर ऑफ पोस्ट इसमें 40 टोटल पोस्ट शामिल है और कैटेगरी वाइज देख सकते हैं, एससी के लिए 4, एसटी के लिए 3, ऐसे करके अलग अलग कैटेगरी वाइज इसमें बताया गया है। और ओपन के लिए टोटल 14 पोस्ट है। आपके पास क्वालिफिकेशन में जीएनएम या बीएससी नर्सिंग होना चाहिए। नर्सिंग फील्ड में दोस्तों आपके पास डिग्री डिप्लोमा होना ज़रूरी है। 20,000 रुपये आपको इसमें सैलरी दी जाएगी पर मंथ। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों प्रोग्राम मैनेजर पब्लिक हेल्थ के लिए रहने वाला है। नंबर ऑफ पोस्ट एक शामिल है और प्रोग्राम मैनेजर पब्लिक हेल्थ के लिए भी एक पोस्ट है। और इसमें क्वालिफिकेशन में दोस्तों दोनों पोस्ट के लिए सेम मांगा गया है। एनी मेडिकल ग्रेजुएशन आपके पास कंप्लीट होना चाहिए, MPH, MHA या फिर आपके पास MBA in health में अगर आपके पास ये डिग्री डिप्लोमा है दोस्तों तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपकी इसमें सैलरी 35,000 रुपये पर मंथ रहने वाली दोनों पोस्ट के लिए। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों कौन सा पोस्ट है, तो देख सकते हैं इसमें बजट फाइनेंस ऑफिसर के लिए रहने वाला है, फाइनेंस कम लॉजिस्टिक कंसल्टेंट के लिए है और ब्लॉक Accountant के लिए भी है। तीनों पोस्ट के लिए दोस्तों आपसे क्वालिफिकेशन में BCom MCom का डिग्री है, आपसे डिप्लोमा मांगा जा रहा है। सेम फील्ड में आपके पास 3 ईयर का रिलेवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए और सैलरी आप देख सकते हैं इसमें 20,000 रुपये आपको पर मंथ सैलरी दी जाएगी। बात करें दोस्तों इसमें अप्लाई आपको कैसे करना है, तो अप्लाई आप ऑफलाइन के माध्यम से कर पाएंगे। आपको अपना रिज्यूम जो है, अपना आवेदन वहाँ पे इसके ऑफिशियल एड्रेस पे जमा करना होगा। साथ में आपको एप्लीकेशन फ़ीस भी पे करना होगा। एप्लीकेशन फ़ीस दोस्तों आपको डिमांड ड्राफ्ट के रूप में जमा करना होगा। इसमें आपको बताया जा रहा है आपको कितना फ़ीस पे करना है। तो जो कैंडिडेट जनरल वाले होंगे उनको 150 रुपये इसमें फ़ीस लगने वाला है और रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट को 100 रुपये फ़ीस पे करना होगा। और दोस्तों डीडी के माध्यम से आप अपना एप्लीकेशन फ़ीस पे कर पाएंगे। डिमांड ड्राफ्ट किसके नाम पे बनवाना है वो भी देख लीजिए। District integrated health and family welfare society Chandrapur के नाम से दोस्तों आपको ये डीडी बनवाना होगा, ये आपका इसमें बताया जा रहा है। और आप अपना आवेदन कहाँ जमा करना है आपको, तो इसमें भी आपको एड्रेस बताया जा रहा है। जिला NHM कार्यालय, जिला क्षय रोग परिसर, रामनगर, चंद्रपुर में दोस्तों आपको ये अपना आवेदन जमा करना होगा। ये आपका एड्रेस है और आपको लास्ट डेट 21/7/2023, 21 जुलाई शाम को 4 बजे तक आप अपना आवेदन जमा कर पाएंगे। इसका दोस्तों आवेदन एप्लीकेशन फॉर्म आपको इसी PDF में मिल जाएगा। ये एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको आपको फिल करके और इसमें सभी डॉक्यूमेंट जो भी आप इसमें अटैच करेंगे सेल्फ अटेस्टेड करके अटैच करिएगा और आपको इसको ऑफिशियल एड्रेस पे जमा करना होगा। 21/7/2023 इसका लास्ट डेट रहने वाला है। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम चैनल का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर चाहिए lab technician या staff nurse के लिए तो आप हमसे व्हाट्सएप पे संपर्क करें, आपको ये प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। Thank you.